Hello friend, welcome to the channel pharmacy dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बेसिक इंडिकेशन के बारे में, यानी कि वो दवाइयां आखिर किस प्रॉब्लम को सॉल्व करने या मैनेज करने के लिए दी जाती हैं। दूसरा, हम देखते हैं कि उनके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट के बारे में किन किन घटक से या घटकों से मिलकर के वो बना हुआ है, उनके काम करने का तरीका, उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। और अब तो हम ये भी देख रहे हैं कि वो जो पर्टिकुलर ड्रग है वो कौन सी कैटेगरी को बिलोंग करता है, ताकि आप उसके कॉन्सेप्ट को एक कदम और आगे आगे बढ़ करके समझ सकें। आज की इस रिव्यू सीरीज में हम बात करेंगे Vanlid 250 ड्रग के बारे में। ये जो Vanlid 250 है ये तो उसका ब्रांड नेम है और इसे बनाने वाली कंपनी है सिप्ला। तो Vanlid 250 के अंदर कौन सा एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है भैया, वो कैसे काम करता है, चलिए देखना शुरू करते हैं। Vanlid 250 के अंदर आप देखोगे तो each hard gelatin capsule contain vancomycin hydrochloride Indian pharmacopoeia की गाइडलाइन के accordingly which is equivalent to vancomycin 250 mg, यानी कि बोल सकते हो यहाँ पे जो 250 लिखा हुआ है वो उसके स्ट्रेंथ को, उसकी क्षमता को रिप्रेजेंट कर रहा है। हमारा एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट साल्ट फॉर्म कौन सा हो गया, ये है आपका वेनोमाइसिन। अब ये देखो कि जो वेनोमाइसिन है उसका इंडिकेशन क्या है, यानी कि ये जो कैप्सूल है आपको दिया कब जाता है। जब आपकी बॉडी में बैक्टीरिया ग्रो कर रहे हो, किसी भी कारण से बैक्टीरिया के ग्रो होने पे आपका इन्फेक्शन बढ़ता जा रहा हो, it may be your eyes infection, it may be your ear infection, it may be throat infection, it may be lungs infection, it may be UTI infection, तो आपको उस इन्फेक्शन के कॉज वाले बैक्टीरिया को उसकी ससेप्टेबिलिटी के accordingly after the investigation, after the diagnosis, if required, आपके कल्चर के बाद हम उसको ससेप्टेबिलिटी टेस्ट के बाद इसे प्रिस्क्राइब करते हैं आपके इन्फेक्शन को कम करने के लिए। तो अब आपको समझ में आ गया कि ये जो Vanlid 250 है वो एंटीबायोटिक का एग्जाम्पल है, या इसे हम एंटीबैक्टीरियल ड्रग भी बोलते हैं। एंटीबायोटिक्स या एंटीबैक्टीरियल ड्रग क्या होता है उसको भी थोड़ा सा आपको जानना चाहिए। ऐसे ड्रग जो कि किसी भी व्यक्ति के बॉडी में ग्रो हो रहे बैक्टीरिया को या तो सप्रेस करने का काम करता है या तो पूरी तरह से किल करने का काम करता है, उसे कम्युलेटिव रूप से हम एंटीबायोटिक बोलते हैं। देखो जैसे यहाँ पे अगर मैं एग्जांपल बता दूं, ये कोई व्यक्ति है, इसको किसी भी कारण से कोई infectious agent, I for infectious agent, इसकी बॉडी में एंटर कर जाता है। It may be throat infection, it may be anything else. अब जब इनकी बॉडी में ये ग्रो करेगा तो ये जो बैक्टीरिया है वो कैसे ग्रो करता है, ये बाइनरी मैनर में ग्रो करता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो एक था, एक से दो हुआ, फिर ये जो एक था दो का वो फिर दो मल्टीप्लाई करेगा, यानी कि एक से दो, दो से चार, और फिर ये अपनी अपनी जगह इस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखोगे कि चार से ये आठ कर लेगा और इस तरीके से सो ऑन ये बढ़ता जाएगा। हर एक स्टेप इसका मल्टीप्लिकेशन बढ़ता जाएगा और ये ग्रो करता जाएगा। इसके ग्रो करने से इन्फेक्शन जो है कंटिन्यूअसली आपकी बॉडी में बढ़ते जाएगा और आपको प्रॉब्लम होती जाएगी। तो एंटीबायोटिक इनकी ग्रोथ को यहीं पे स्टॉप करने का काम करते हैं। अगर हम बात करें ऐसे एजेंट की जो कि ग्रोथ को यहीं पे स्टॉप करता है इसे हम बोलते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक। स्टैटिक वर्ड मतलब होता है उसको स्टॉप करके रखना। और अगर ये ऐसा एंटीबायोटिक होता जो कि इसकी ग्रोथ को तो नहीं बल्कि पूरी की पूरी बैक्टीरिया को खत्म कर देता, तो उसे हम कहते हैं बैक्टीरिसिडल। अब इन दोनों का क्या मतलब है आज के रेस्पेक्ट में? इसलिए रेस्पेक्ट है क्योंकि ये जो आपका ड्रग है वैनलिड वैंकोमाइसिन, ये एक बैक्टीरिसिडल का एग्जाम्पल है, यानी कि ये बैक्टीरिया को पूरी तरह से खत्म कर देता है। कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो थोड़ा बहुत किसी कंसंट्रेशन को चेंज करने पर बैक्टीरियोस्टेटिक के द्वारा भी किल किए जा सकते हैं। आखिर ये कैसे डिसाइड होता है कि ये ड्रग बैक्टीरियोस्टेटिक है या बैक्टीरियोसिडल? भाई कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो बैक्टीरिया के रिस्पेक्ट से बहुत वाइटल हो, यानी कि उसके जीने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हो, अगर आप उसी प्रोसेस को अफेक्ट कर दोगे जिससे बैक्टीरिया सर्वाइव कर ही नहीं पाएगा और बैक्टीरिया मर जाएगा, तो बैक्टीरिया जब मर जाएगा तो वही तो आपके लिए बैक्टीरियासिडल एक्टिविटी हो गई। और इसी को हम समझ सकते हैं उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के हिसाब से। अब यहाँ पे जो हमारा Vanlid 250 है, इसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है आपका वैंकोमाइसिन। अगर थोड़ा सा लोकेट करें अपने राइट साइड स्क्रीन के तो ढूंढिए कि कहाँ पे है आपका वैंकोमाइसिन और वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता हुआ आपको नजर आता है। अगर हम देखें तो ये रहा हमारा वैंकोमाइसिन, और ये वैंकोमाइसिन जो है वो ऐसे क्लास को बिलोंग करता है जिसका टाइटल है इनहिबिट सेल वॉल सिंथेसिस। ऐसे ड्रग जो कि बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कर रहे होंगे और उसको सेल वॉल को इनहिबिट करके अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन दे रहे होंगे। तो ये बैक्टीरिया का सेल वॉल क्या है और कैसे बैक्टीरिया के लिए इंपॉर्टेंट है, कैसे हम इसे इनहिबिट करेंगे तो हमारे लिए बेनिफिट होगा, आपके सभी सवाल का जवाब बस अब थोड़ी देर में मिलने वाला है। सेल वॉल का क्या मतलब है? यहाँ पे अगर वॉल का मतलब होता है तो ये एक दीवार, जैसे घर है तो ये घर की दीवार हो गई, ठीक है, ये वॉल का मतलब हो। और सेल का मतलब होता है एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट। अगर आपके बारे में बात करो तो भी वो सेल है और बैक्टीरिया के बारे में बात करो तो भी वो सेल है। तो सेल को, अगर ये सेल है तो इस सेल के चारों तरफ इस तरीके से जो उसको बचाने का काम कर रहा होगा वही सेल का वॉल यानी कि सेल वॉल है। अब उसका समझ में आ गया फंक्शन। ये जो आपका वैंकोमाइसिन है वो एक ऐसे कैटेगरी को बिलोंग करता है जो कि आपके सेल वॉल के सिंथेसिस को अफेक्ट करके अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देगा। इसका मतलब ये है कि सेल वॉल को वो बनने नहीं देगा। अब सेल वॉल के इंपॉर्टेंस को भी समझ लेते हैं। मैंने हर बार यही एग्जांपल दिया है कि मान लो ये एक घर है, इस घर पे कोई भी व्यक्ति रह रहा है, चाहे आप रह रहे हो चाहे मैं रह रहा हूँ। इस घर के आसपास अगर आप देखो तो आपको दीवारें नजर आएंगी। ये आपका वॉल है, डब्ल्यू फोर वॉल समझ लेते हैं, ये आपका वॉल है, ऊपर छत है और इसके पीछे साइड ऑब्वियसली वॉल होगा और सामने साइड भी वॉल होगा, जिसको मैं डायग्राम पे तो बना नहीं पाऊंगा। ये दीवार जो आपके घर की है वो क्या काम करने का करती है? अगर बहुत तेज सनलाइट आ रहा है तो इस सनलाइट के डायरेक्ट इफेक्ट से आपको बचाती है और इससे ये सनलाइट आप तक डायरेक्ट नहीं पहुंच पाता। ऑब्वियसली हीट तो आएगी ही आएगी। अगर बहुत अधिक मात्रा में एयर का विंड चल रहा है, साइक्लोन आ रहा है, तो भी ये आपको बचा के रखेगी, डिपेंडिंग ऑन इट्स कैपेसिटी। अगर बारिश हो रही है तो बारिश के इस पानी से भी आपको बचा के रखने का काम करता है।
और भी कोई फिजिकल प्रॉब्लम आ रही होगी, कहीं से कोई पत्थर पड़ रहे होंगे तो आपको भी उस फिजिकल से बचा रहा होगा, कोई केमिकल वॉर पे चल रहा है तो उससे भी आपको बचाने का काम करेगा। तो कुल मिलाकर के ये जो दीवार है ना, वॉल है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अगर ये दीवार को मैं समझाने की कोशिश करूं और बताऊं कि ये यहाँ पे कोई एक व्यक्ति बैठा है या अपने उसने घर में रखा हुआ है, तो उसको इस दीवार की वजह से काफ़ी सारा प्रोटेक्शन मिल रहा है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि इसको प्रोटेक्शन ना मिले, इसको हमको थोड़ा सा तकलीफ पहुंचानी है, जस्ट फॉर एग्जांपल, तो फिर क्या करना पड़ेगा उसको, उसके प्रोटेक्शन को हटाना पड़ेगा। और उसका प्रोटेक्शन क्या था, दीवार था। मान लो ये कोई पत्थर है, ये पत्थर इस तरीके से जा रहा है तो दीवार इसको बचा ले रहा है, इसको थोड़ा सा ऐसा चेंज कर देते हैं। अगर ये कोई पत्थर है और इस पत्थर से हम इसको अटैक करना चाह रहे हैं तो ये जो पत्थर है उसकी दीवार से टकरा करके वापस इस तरीके से आ जा रहा है। अब दीवार के कारण से आपका पत्थर उसको हिट नहीं कर पाया। आपके पास क्या स्ट्रेटजी है कि अगर किसी कारण से, if it is possible, just assume करना है, हकीकत में ये चीज़ें होगी नहीं, एज्यूम करना है कि आपने कोई ऐसा चीज़ अपनाया जिससे इसके दीवार को ही तोड़ दिया आपने। जब दीवार टूट जाएगी तो देखिए जरा, ये दीवार गई, अब यहाँ से दीवार तो आपको नजर नहीं आ रहा, तो ये जो आपका पत्थर था वो आगे बढ़ता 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 अब इसको हिट करेगा। इसको हिट करने के बाद आपका जो इंटेंशन था वो पूरा हो जाएगा। ऐसे तो किसी को हिट करना अच्छी बात नहीं है, बट मान लो कि ये कोई ऐसा व्यक्ति है, टेररिस्ट है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही थी, तो यहाँ पे आपका हिट करना बड़ी अच्छी बात हो जाएगी, बहादुरी का काम हो जाएगा, अप्रिसिएशन का काम हो जाएगा। तो आपने इस तरीके से इसको किल किया या इसको यहाँ से अवॉइड कर दिया। अब आपने जो किया उसकी वजह से आपका बेनिफिट मिला। यही काम तो करने का करता है आपका वैंकोमाइसिन, जो कि सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर के अंदर का एग्जांपल है। बैक्टीरिया का सेल वॉल जो होता है वो बैक्टीरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वही तो उसको बचा के रखने का काम करता है। अगर आप बात करो बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक के रिस्पेक्ट में, तो बीटा लैक्टम antibiotics ऐसे होते हैं जो कि उनके ट्रांसपेप्टाइडेस को इनहिबिट कर देते हैं। ट्रांसपेप्टाइडेस एक ऐसा पार्ट है जो क्रॉस लिंकिंग करने का काम करता है, जो कि बैक्टीरिया के स्ट्रक्चर यानी कि सेल वॉल के लिए, इंटीग्रिटी के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा। अब अगर कोई भी ऐसा ड्रग, कोई भी ऐसा ड्रग जो कि इसी कैटेगरी का हो, यानी कि इनहिबिट करने वाला हो सेल वॉल को, उसके प्रेजेंस में आप अगर कोई बैक्टीरिया के ग्रोथ को देखोगे तो उस समय जो बैक्टीरिया का ग्रोथ होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा, उसमें उसका सेल वॉल नहीं बनेगा और उसके कारण से वो हो जाएगा सेल वॉल डेफिशिएंट। जैसे कि अगर कोई बैक्टीरिया है, ये आपका बैक्टीरिया है, इन जनरल की मैं बात कर रहा हूं, और ये उसका सेल वॉल है, तो this is bacterial cell, bacterial cell, ठीक है, और अभी इसका ये सेल वॉल है। जस्ट फॉर एग्जांपल इसको आप एज्यूम करिए कि ये उसका सेल वॉल है। अभी आपने कोई भी ड्रग नहीं दिया है तो ऐसा है। अब इसका सेल वॉल पहले कॉन्सेप्ट के तरीके से इसको फिजिकल केमिकल इंजरी से बचा के रखेगा और इससे अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पे आज का जो ड्रग है Vanlid, ये ड्रग अगर आपने इसको दिया और इस ड्रग के कारण से अब जब बैक्टीरिया मल्टीप्लाई करेगा तो ये जो बैक्टीरिया इस तरीके से यहाँ पे दिखाता हूँ मैं थोड़ा जगह कमी की वजह से, इस तरीके से बैक्टीरिया मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इस बैक्टीरिया में अब सेल वॉल नहीं बनेगा। ये जो सेल वॉल था पहले वाला, ये वाला, वो अब इसमें डेफिशिएंट हो जाएगा। सेल वॉल नहीं बनने की वजह से इसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो हाइपर ऑस्मोटिक होंगे। हाइपर ऑस्मोटिक होने की वजह से इसके सराउंडिंग में जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट है वो अंदर पेनिट्रेट करते जाएंगे और इसके पेनिट्रेट करते ही ये स्वेल होने लगेगा और स्वेल होकर के बस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो एंटीबायोटिक था उसको ख़त्म कर देता है। बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए उसके कई चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं जो उसको सर्वाइव करने में मदद करता है। जैसे एक तो सबसे जरूरी चीज़ हो गया उसका सेल वॉल। डायग्राम भी अगर आप चाहो तो हमारे मेन चैनल सोशल फार्मेसी पे अवेलेबल है, वहाँ भी आप देख सकते हो। तो उसके सेल वॉल को इनहिबिट कर दें तो वो खत्म हो जाएगा। उसके प्रोटीन के सिंथेसिस को अफेक्ट कर दें तो उसको आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो। अगर उसके आरएनए की रीडिंग, एमआरएनए मतलब था मैसेंजर आरएनए, उसके रीडिंग को अगर आप कुछ और समझो, मतलब वो बोला कुछ और है बना कुछ और रहा है तो उसके काम को कुछ है ही नहीं, तो उससे आप उसको खत्म कर सकते हो। डीएनए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी रेस्पेक्ट से, क्योंकि जेनेटिक इन्फॉर्मेशन डीएनए के फॉर्म में स्टोर होती है, उसको अगर आप इंटरफेयर कर देते हो, उसके फंक्शन में इंटरफेयर कर देते हो तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। मेटाबॉलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है किसी पर्टिकुलर पार्ट के सिंथेसिस के लिए, फोलिक एसिड बनने के लिए या कोई और इंटरमीडिएटरी प्रोडक्ट बनने के लिए, उसको अगर आप इनहिबिट कर देते हो तो वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और फाइनली डीएनए गायरेज जो कि उसको सेपरेट करने का और आगे जाकर के उसको मल्टीप्लाई करने में सेपरेट होने में मदद करता है, उसको अफेक्ट कर दोगे या फिर आप उसके सेल मेम्ब्रेन में लीकेज कॉज कर दोगे तो वो तो सर्वाइव कर ही नहीं पाएगा। तो इस तरीके से आपका जो आज का ड्रग था Vanlid 250 वैंकोमाइसिन, वो बैक्टीरिया के सेल वॉल को अफेक्ट करके उसके सिंथेसिस को अफेक्ट करके सेल वॉल डेफिशिएंट बैक्टीरिया बना देता है। और उसके बाद जो सराउंडिंग में कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो हाइपर ऑस्मोटिक होने की वजह से उसके अंदर मूव करते हैं, स्वेल करते हैं, बर्स्ट कर देता है, लाइसिस कर देता है और वो बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाता। फिर से मैं जाते जाते समझा दूं, बड़ा कॉन्सेप्ट को ध्यान दीजिएगा कि ये बैक्टीरिया और उसका सेल वॉल है, तो ये जो सेल वॉल है ना वो पूरी तरह से उसको बचाता है। मेन मकसद यही है कि आपको उसको अफेक्ट करना है जो बैक्टीरिया को बचा रहा है। तो अगर यहाँ से कोई फिजिकल या केमिकल इंजरी कॉज करने वाले एजेंट आएंगे तो उसको इस तरीके से सेल वॉल बचा ले रहा था। केमिकल भी कोई अगर आप दे रहे थे तो उसको भी बचा ले रहा था, फिजिकल भी कोई दे रहे थे तो उसको भी बचा ले रहा था। लेकिन अगर आपका जो आज का ड्रग है ये Vanlid 250, इसको अगर आप दोगे तो ये बैक्टीरिया के सेल वाल को इस तरीके से खत्म कर देगा। अब इसके कारण से ये केमिकल वाला अंदर चला जाएगा, ये फिजियो केमिकल वाला चला जाएगा, ये फिजिकल चला जाएगा और इसके कारण से बैक्टीरिया ही खत्म हो जाएगा। तो आपने इस तरीके से समझ लिया कि आखिर आज का जो ड्रग है Vanlid 250 काम कैसे करता है। Thank you, take care.